नमस्कार सभी साथियों को। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम RTE के तहत छात्रों का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमको एक वेबसाइट में जाना पड़ेगा। वेबसाइट का एड्रेस मैं आपको बता देता हूँ, eduportal dot C G dot N I C dot in slash R T E. यहाँ पे आप देख सकेंगे होम स्क्रीन पर लिखा भी हुआ है साइड में बड़े अक्षरों में। इसको मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में भी डाला हुआ है, तो वहाँ से भी आप लिंक से डायरेक्ट जा सकते हैं। इसमें यहाँ पर जाने के बाद आपको स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में जाना है। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में जाने के बाद आपको RTE के लिए आवेदन एवं सुधार दिखेगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप RTE रजिस्ट्रेशन के पेज में पहुँच जाएंगे, जिसमें लिखा हुआ है RTE के अंतर्गत छात्र का पंजीयन। यहाँ पर पहुँचने के बाद आप यहाँ पर RTE के तहत आवेदन कर सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे, एक आवेदक एक ही आवेदन दर्ज कर सकते हैं। एक से अधिक आवेदन होने पर बाकी आवेदनों को रद्द किया जाएगा। ये एक इम्पोर्टेंट बात है। यदि आपके आवेदन में कुछ त्रुटि है तो आप आवेदन में संशोधन कर सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पर बटन दिया है आवेदन में संशोधन का। उसके बाद है आवेदन दिनांक जो है वो है नौ पाँच दो हज़ार अठारह से छब्बीस पाँच दो हज़ार अठारह तक। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आवेदन करने के लिए पहले हमको ज़िला सिलेक्ट करना है, तो मैं यहाँ पे रायपुर सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद हमको शहरी और ग्रामीण एरिया सिलेक्ट करना है। जो शाला है वो शहरी एरिया में है या ग्रामीण एरिया में। तो शहरी एरिया में सिलेक्ट करने पर आपको नगरीय निकाय चुनना है, जबकि ग्रामीण एरिया पर आपको विकास खंड और ग्राम पंचायत चुनना है। तो इसका चयन बहुत सावधानी से करेंगे। यहाँ पर मैं नगरीय निकाय रायपुर चुन लेता हूँ। उसके बाद वार्ड सिलेक्ट करना है, तो इसमें थोड़ा समय लगता है, आप इंतज़ार करिए। इंतज़ार करने पर आपको वार्ड के ऑप्शन दिखाई देने लगेंगे। अब देखिए, मैंने वार्ड क्रमांक एक वीर सावरकर नगर सिलेक्ट कर लिया है यहाँ पर जाके। उसके बाद आपको जो है मोहल्ला और ग्राम पंचायत सिलेक्ट करने का ऑप्शन है। तो आपने जैसे ही मैंने वीर सावरकर वार्ड सिलेक्ट किया तो अपने आप वो वहाँ पे मोहल्ले का नाम ले लिया है। उसके बाद आपको बच्चे का जन्म तिथि सिलेक्ट करना है, जन्म तिथि भरना है। तो इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है, बच्चे की आयु नर्सरी के लिए तीन वर्ष पूर्ण होना चाहिए और चार वर्ष से कम होना चाहिए। नर्सरी में प्रवेश के लिए बच्चे की आयु।
के जी वन में प्रवेश के लिए चार वर्ष पूर्ण होना चाहिए बच्चे की आयु और पाँच वर्ष से कम होनी चाहिए। और क्लास वन में प्रवेश के लिए पाँच वर्ष पूर्ण होना चाहिए और छः वर्ष छः माह से कम होना चाहिए। ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों कि 31 मार्च 2018 की स्थिति में ये आयु होनी चाहिए बच्चे की, जिसका प्रवेश दिला रहे हैं। 31 मार्च को 2018 को जो आयु है उसकी, वो इनको पूर्ण होना चाहिए, इन शर्तों का पालन करना चाहिए, तभी आपके बच्चे का उस क्लास में एडमिशन हो पाएगा। इतना करने के बाद हम स्कूल देखे बटन पर क्लिक करते हैं। ये देखिए आप, जन्मतिथि सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं, एक अप्रैल 2012 है। जिस बच्चे का मैं रजिस्ट्रेशन कर रहा हूँ उसकी डेट ऑफ बर्थ वहाँ पर सिलेक्ट कर लिया। मैं बालिका के लिए रजिस्ट्रेशन कर रहा हूँ, इसलिए यहाँ पर लिंग में बालिका सिलेक्ट कर लिया। ऐसा करने के बाद मैं स्कूल देखे पर क्लिक करता हूँ। तो इसके बाद थोड़ा वेट करेंगे आप, थोड़ा इंतज़ार करेंगे, तो नीचे आपको उस वार्ड के स्कूलों की लिस्ट दिखाई देने लगेगी। ये देखिए, देख सकते हैं आप वीडियो में कि नीचे उसके उस वार्ड में जितने स्कूल हैं प्राइमरी, उन उनकी लिस्ट दिखने लगी। यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है, यदि लाल रंग से दिखाई दे रहा है तो कक्षा का नाम, तो वहाँ आप आवेदन नहीं कर सकते, जबकि हरे रंग से दिखाई दे रहा है तो वहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं। उदाहरण के लिए मैं ये Gyan Bharati senior secondary school Raipur को सिलेक्ट करता हूँ। वहाँ पर देखिए आप रेड रंग से दिख रहा था, वहाँ पर अपन नहीं भर सकते। अभी Guru Nanak public school higher secondary school जो है वहाँ पर आप पहली क्लास में एडमिशन ले कर सकते हैं, क्योंकि मैंने जिस बच्चे का एडमिशन कराना है उसकी उम्र छः वर्ष पूर्ण हो चुकी है। मैंने क्लास वन सेलेक्ट किया और चुने बटन पर क्लिक किया। अब नीचे देखेंगे तो उस स्कूल का नाम यहाँ पर आपको दिखने लगेगा नीचे। ये देखिए Guru Nanak public higher secondary school दिखने लगा। वहाँ पे कलर भी उसका चेंज हो गया है ऊपर। अब दूसरा स्कूल जो मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ वो है प्राइवेट महेश्वरी आदर्श विद्यालय। वहाँ पर मैंने सिलेक्ट किया क्लास वन को, फिर चुने बटन पे क्लिक किया। नीचे देखेंगे तो उसका नाम भी आपको दिखने लगेगा। ये देख सकते हैं आप, प्राइवेट महेश्वरी विद्यालय यहाँ पे आ गया है।
एक और स्कूल में सिलेक्ट कर लेता हूँ, नवयुग एमएस सिलेक्ट कर रहा हूँ मैं क्लास वन में, ये सिलेक्ट किया मैंने। उसके बाद चुने बटन पे क्लिक किया। अब देखेंगे आप उसका नाम भी नीचे दिखाने लगेगा। देखते हैं, ये देखिए इस प्रकार तीनों स्कूलों का नाम दिखाने लगा है यहाँ पे। अब ये प्राथमिकता क्रम, मतलब आप किस स्कूल को प्राथमिकता देना चाहते हैं तो यहाँ पर आप सुधार कर सकते हैं। जैसे मैंने परिवर्तन किया है क्योंकि मेरी प्राथमिकताएं दूसरी हैं इस एडमिशन की। उसके बाद इम्पोर्टेंट बात यह है कि एक ही प्राथमिकता आप दो स्कूलों को नहीं दे सकते। मतलब यदि आपने दो नंबर किसी स्कूल को दिया है प्राथमिकता क्रम, तो दो नंबर आप किसी अन्य स्कूल को नहीं दे सकते। इस बात का आपको उनको ध्यान रखना है। उसके बाद प्राथमिकता क्रम में बदलाव करने पर क्लिक करते हैं तो देखिए आप क्रम में बदलाव हो गया है। महेश्वरी आदर्श विद्यालय पहले नंबर पे आ गया। उसके बाद मुझे आवेदक का विवरण भरना है। तो आवेदक के विवरण में मुझे बच्चे का नाम भरना है जिसका मैं एडमिशन कराने जा रहा हूँ, एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो मैंने अमिता भर दिया। आधार नंबर यदि हो तो भरना है आपको। सामान्य वर्ग से है ये छात्रा, पता उसका भर दिया मैंने, ये ward number one Raipur, pin code भर दिया। तो जिन बिंदुओं पर स्टार लगा है उनको भरना आपको बहुत ज़रूरी है, जिनमें स्टार नहीं लगा है तो उनको आप एक बार इग्नोर कर सकते हैं एडमिशन के लिए। उसके बाद है पिता का नाम, माता का नाम या अभिभावक का नाम, ये तीनों में से एक जानकारी आपको भरना है। तो यहाँ पर मैं पिता का नाम भर देता हूँ, शरण। मोबाइल नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है कि बाद में यदि आप आवेदन में परिवर्तन कराना चाहते हैं या परिवर्तन करना चाहते हैं या कोई अपडेट आप तक पहुंचाना है तो उसमें उसी मोबाइल नंबर पे आपके अपडेट्स आएंगी। तो मोबाइल नंबर एकदम सावधानी से भरें ताकि बाद में ऐसी कोई परेशानी आपको ना हो। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर भर देते हैं। माता का नाम मैंने भर दिया है, सुषमा लिख दिया मुझे मैंने। उसके बाद मोबाइल नंबर भरा।
इस मोबाइल पर ही पूरी अपडेट्स आने वाली है दोस्तों, इसलिए सावधानी से इसको भरना है, मैं दोबारा बता देता हूँ। उसके बाद उसका जन्म प्रमाण पत्र, जन्म की सत्यापन के लिए जन्म प्रमाण पत्र, आंगनवाड़ी रिकॉर्ड, रजिस्टर रिकॉर्ड, या अगर ये कोई नहीं है आपके पास तो उस बच्चे का, तो अभिभावक लिख के दे सकता है एक पेपर में कि उस बच्चे के दिनांक, जन्मतिथि इतनी इतनी है, तो उसको भी मान्य किया गया है यहाँ पर। वैसे ही अभिभावक का पता अब सत्यापन करना है तो उसमें Aadhaar card, ration card, voter ID card, bank passbook, अन्य। तो यदि आप रेंट पे रहते हैं तो उसमें आपको रेंट एग्रीमेंट की आवश्यकता होगी, क्योंकि ये चीज़ें जो है नोडल द्वारा सत्यापन की जानी है, इसलिए बहुत सावधानी से भरना आवश्यक है। पहचान पत्र के लिए तो कोई भी ऐसा आइडेंटिफिकेशन जो जिसमें आपकी फ़ोटो हो और शासन द्वारा मान्यता हो तो उसको आप ले सकते हैं, जैसे Aadhaar card, voter ID card, driving licence या अन्य कोई आपके पास दस्तावेज है तो। उसके बाद नीचे आते हैं तो इसमें दो वर्ग के छात्रों को प्रवेश देना है, दुर्बल वर्ग और अनु-, असुविधाग्रस्त वर्ग के। तो दुर्बल वर्ग क्या होते हैं, असुविधाग्रस्त वर्ग क्या होते हैं, उनकी डेफिनेशन ऊपर दी गई है। ऐसे बच्चे जिनके गरीबी रेखा से नीचे हैं और एचआईवी संक्रमित हैं तो वो दुर्बल वर्ग में आएंगे। ऐसे बच्चे जो अनुसूचित जाति के हैं, अनुसूचित जनजाति के हैं, आदिम जाति समूह के हैं, या फिर वन अधिकार पत्रक धारण किया हुआ है उन्होंने, या फिर 40% से अधिक दिव्यांग है, वो असुविधाग्रस्त बच्चों के अंदर के उसमें परिभाषा में आएंगे। तो यहाँ पर मैं, मैं दुर्बल वर्ग सिलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि BPL है बच्ची, दुर्बल वर्ग। इसका स-, चयन बहुत सावधानी से करना है क्योंकि बाद में इसके दस्तावेज, दस्तावेज आपको देने पड़ेंगे। BPL बच्ची है, मूलभूत दस्तावेज, मूलभूत दस्तावेज में आ जाएगा BPL card. BPL card select कर लिया मैंने। अब उसके बाद नीचे जो लिखा हुआ है उसको आपको एग्रीमेंट को यस करना है, तो इसको एक बार पढ़ लेना बहुत आवश्यक है क्योंकि ये सारे दस्तावेज जो आवेदन के समय चुना गया है वो नोडल अधिकारी के समक्ष प्रस्तुत किया जाना है। सत्यापन करने पर कोई झू-, जानकारी झूठी पाई जाती है तो यहाँ पर आवेदन निरस्त हो सकता है, प्रवेश निरस्त हो सकता है यदि बाद में पाई जाती है, और कानूनी कार्यवाही भी की जा सकती है।
तो इसको बहुत समझ के एंट्री करने की आवश्यक है। आपके पास जो दस्तावेज हैं उसको ही आप सिलेक्ट करें, बाद में नहीं तो आपको बहुत असुविधा का सामना करना पड़ेगा। ये डेट्स लिखी हुई है, ये आगे बढ़े बटन पे क्लिक करेंगे जैसे ही, तो थोड़े समय बाद आप वेट कीजिएगा, सर्वर बिजी रहता है कई बार। थोड़े समय बाद आपको यहाँ पर एक रिसिप्ट जनरेट हो जाती है, एक रसीद जनरेट हो जाती है, जिसमें आपका आवेदन क्रमांक लिखा रहता है, आपके स्कूल से लिखे रहते हैं, आपने किन किन स्कूलों को क्या क्या प्राथमिकता क्रम में चुना है, आपका पूरा विवरण लिखा रहता है, जैसे आवेदित वर्ग दुर्बल वर्ग से है या या फिर असुविधाग्रस्त वर्ग से है। तो आपको इस रसीद को बहुत संभाल के रखना है। आप इसका प्रिंट निकाल लीजिए और प्रिंट निकालने के बाद इसको सेव भी कर सकते हैं आप कंप्यूटर में या पेन ड्राइव वगैरह में। यदि आवेदन के दौरान आपसे कोई गलती हो गई है तो उसको आपको सुधारने का ऑप्शन भी ऊपर दिया है, जिसमें आवेदन में संशोधन कर सकते हैं आप। तो उसके लिए जो मोबाइल नंबर आपने डाला था वो सही होना बहुत ज़रूरी है, उसके बिना आप संशोधन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इस मोबाइल में ओटीपी आता है। यहाँ पे मैंने, मैंने आवेदन क्रमांक डाला, उसके बाद आवेदन क्रमांक डालने के बाद आप ओटीपी प्राप्त करें बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल, जो आपने मोबाइल नंबर पहले दिया था उस पर ओटीपी आ जाएगा, वन टाइम पासवर्ड। उसके बाद आपको ओटीपी लिखना है और संशोधन करें पर क्लिक करना है। उसके बाद ही आपका संशोधन वाला फॉर्म खुल पाएगा। तो दोस्तों, यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।